अब देखिए खेती को लाव का धंदा बनाना है। प्रदान मंत्री जी ने का किसानों की आयद दुगनी करना है। सेट कर 48 एकड़ खेट में सिचाई हो रही है विठल पाठल मानते हैं कि सरकार की मदद के बगेर यह मुकाम हासिल करना संभव नहीं था वे बताते हैं कि प्रधान मंत्री नरींद्र मूदी और मद्धिप्रदीश के मुख्य मंत्री शिवराज सिंग चोहां द्वारा किसान के लिए चलाई जाने वाली यूजनाओं का लाव लेकर यह आत्मनिर्भर बने हैं राज्य सरकार की यूजनाओं की मदद से उन्होंने इस तरह का प्लांट लगाया है उन्होंने किसान से भी अपने खेतों में ध्यान देकर मैनत करने की अपील की है ताकि वह भी खेती में ल तो फर्टिगेशन की भी बच्चत होगी, फर्टिलाइजर की और पानी की बच्चत होगी, कम समय में हम ज्यादा रगवे किसी चाहिए करेंगे, तो हमने दो साल पहले यह अर्टोमेशन प्लान लगाया है, यह 46 एकर में प्लान काम कर रहा था, अभी इस वर्षे हमारा 10-12 ए किसान विठल पाटिल का कहना है कि डिप एरिएशन और टिशू कल्चर के पौधे लगाने के लिए क्रिशे विभाग की और से अनुदान दिया गया था, इस अनुदान की मदद से उन्होंने नए सिरे से खेती शुरू की, इस वज़े से फाइदा हुआ, तो उन्होंने खे में कम्प्यूटर आटोमेशन प्लांट लगाया, जिससे केतों में उत्पाधन बढ़ा और कमाई लाखोत में पहुच गई किसान विठल पाठिल ने बताया कि शिवराज सरकार की यूजना से मिले लाख से 2021 में ये प्लांट 37 लाग रुपे की लागत से लगाया गया था, इसके माध्यम से पहले 36 एकड में ही पानी पहुचाया जा रहा था, लेकिन इस बार 12 एकड खेत को और बढ़ाया गया, अब 48 एकड खेत में कंप्यूटर सिस्टम से पानी पहुच रहा है, जिससे उत्पादन भी अच्छा मिल रहा है, किसान विठल पाठिल को जिला प्रशासन की और से समरित्व किसान के रूप में सम्मानित भी किया जा चुका है